हरी मिर्च की चटनी बनाने की विधि। गर्म पैन में पहले ऑयल डालकर ज़ीरा ऐड करेंगे। इसके बाद अब लहसुन, ढेर सारे हरी मिर्च और सौटे करेंगे इन्हें अच्छे से। इसे हम ब्लेंडर में अब ट्रांसफ़र करते हैं और अब इसमें तिल का पाउडर भी हम ऐड करेंगे। इसमें अब नमक डालकर हम ब्लेंड करेंगे। देखिए, एक पेस्ट की तरह हरी मिर्च की चटनी तैयार है। इसे हम चावल, रोटी के साथ भी खा सकते हैं।